बिलासपूर जिला के राजगी वरिष्ट माध्यमिक विद्याले शाहतलाई में आयोजेत दो दिवसी विज्ञान मेले का आयोजन किया गया मेले के समापन मौके पर शिक्षामंतरी सुरेश भारदवाश ने मुख्या अधिथी के रूप में शिर्कत की विज्ञान मेले में विजेता चात्र को मुख्या अधिथी सुरेश भारदवाश ने सम्मानित किया इसके बाद ये विजेता चात्र राश्टर स्तेरिय विज्ञान प्रदरशनी में भाग लेगा बिलासपूर के जंडोता विधान सभस्तित राजकी वरिष्ट माध्यमिक विद्याले शाहतलाई में दो दिवसिय विज्ञान मेले का समापन हो गया समापन मौके पर शिक्षा मंतरी सुरेश भारदवाश ने विशेश रूप से शिर्कत की मेले में प्रदेश भर से स्कूली चात्र चात्राओं ने हिस्सा लिया इस तोरान चात्रों द्वारा एक से बढ़कर एक विज्ञान के मौडल प्रदरशनी में रखे गए शिक्षा मंतरी ने स्कूली चात्रों से मौडल के संदर्भ में जानकारी ली इस तोरान बेस्ट मॉडल बनाने वाले चात्र को सम्मानित भी किया गया विजेता चात्र को राश्टरस्तरिय विज्ञान मेले में अपनी प्रतिभा दिखाने का मौका मिलेगा शिक्षा मंतरी सुरेश भारदवाश ने कहा कि प्रदेश की जैराम सरकार शिक्षा के क्षेत्र में प्रगती लाने के लिए लगातार प्रयासरत है उन्होंने कहा कि अखंड जियोती मेरे स्कूल से निकले मोती और आडर आदर्श विद्याले के माधम से सरकारी स्कूलों में चात्रों को प्रेरित करने का काम किया जा रहा है जिसका नतीजा है कि अब सरकारी स्कूलों में चात्रों की संख्या बढ़ने लगी है 18,000 सरकारी बजयले हैं, लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी के कारण, कई बार हमारे अध्यापक जो हैं, मेरिटोरियस भी हैं, सेलेक्शन बेसिस पर आते हैं, सेलरीड जो हैं वो प्रॉपरली हैं, उसके बाब जूद बच्चों का या पैरेंट्स का रुजान जो है इतने स्कूल से निकले मोत वी कारेकरम परार्म किया है, और जिसकी जो सफ़ता है, वो सारे हिमाज़्य प्रदेश में बहुत तेजी से वो बढ़ भी रही है, और उसके काल मुझे लगता है कि हम आने वाले समय में हिमाज़्य प्रदेश के सभी जयलों में अच्छा इंफ सिटी चैनल के लिए बिलासपूर से वीजय भारदवाज की रिपोर्ट